हेलो फ्रेंट्स तो कैसे आप सब हो आई होप आप सब अच्छी होगी तो आज मैं आई हूँ बैंगलॉर तो बैंगलॉर में हमने डिसाइड किया इसा कॉंडेशन के आधियोगे को देखनी का तो हम शाम में निकले बैंगलॉर सी यह राउंड 80 किलिमेटर है जो कि हम टू हा आप इसाइड के आप इनका शो होता है लाइटनिंग शो जो कि बहुत ही सुपर्ब बहुत ही अमेजिंग था तो हम लोग ने देखा तो मैं थोड़ा पीछे बैटित में चलती हूं आगे आपको देखाती हूं पूरा फ्रंट लिक यह देखो यह मैं आगे आगे हूं आग में 7 o clock का टाइमिंग है सब भी के सभी लोग सिर्फ स्टेचू का लाइटिंग शो के लिए वेट कर रहे थे देखो लाइटिंग शो स्टार्ट हो गया है तो अम मैं थोड़ा कम बोलूंगी और आप बहुत स्रांती से इसका लाइटिंग शो देखो मैंने पूरा रिकॉर् होती अमेजिंग है वाओ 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 जस्ट आमेजिंग इसमें देखो आपने आप स्टेचू को बहुत ध्यान से देखना सारी अग्रिविटी स्टेचू में बहुत अच्छे से दिख रही है अजह वाओ ये गजए दिख रही है अभूत आप बहुत देखो आप झाल झाल तो देखुएं सिश्क में दिखा रहा है कि कैसे सारे योगी, जो रिशी मुनी है वो तपस्या कर रहे हैं, झाल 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 मुझे तो यह लाइटिंग सोट बहुत ही अच्छा लगा आप ही अगर बैंगलोर आना तो इशा फाउंडेशन जरूद आना और आदी योगी के दर्शन जरूद करना आपको भी बहुत ही अच्छा लगेगा बहुत ही पॉस्टिव वाइब आएगा इस तो अभी निखें इनका फेज चेंज होगा कलर देको हाज़को हाज़को हाज में ब्लू कर दिया बुड़ा इन आप ली इसके इस इस पेरी ब्लू टिफिल पूरी स्टेज ब्लू कलर्की हो जाती है तो हमने देख लिया आप हम निकल रहे हैं देखो कितनी क्राउड है निकलने में वार टाइम लगा हमें और बाहर ऐसे हैं बहुत सारे शॉप भी हैं आप खाबी सकते हो अच्छे से कोई इशू नहीं है तो चुकि हमें लेट हो गया तो मैं जाए हूँ कार पार्किंग की तरफ वहाँ पो दिखाती हूँ तो कार पार्किंग की तरफ तो कार पार्किंग के साइड भी बहुत भीड़ था क्योंकि कार निकलने में भी बहुत टाइम लग रहा था तो अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल उनको लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थेंक्यू